दिल्ली के मयूर विहार के न्यू कोंडली इलाके में प्राचीन शिव मंदिर की छट के उपर लेंटर डालने को लेकर के जो है वो पुलिस के बीच और जो स्थानी लोग हैं उनके बीच जो है वो एक अभिबाद हो गया और जो है वो जो इलाके के लोग हैं वो सडकों पर आ कि यह वो प्राचीन शिव मंदिर है जिसके ऊपर जिसको लेकर के इस सारे विवात की जो है वो शुरुवात हुई और जैसा के डीडीय के अतिकारी और पूस्मैकिमे के लोग आ गया थे इस लेंटर की विवात को लेंटर डालने से रोपने के लिए लेकिन बाद में जो परिकटा होने लगी और काफी समझाईश के बाद अब जो मंदिर पर जो चट डालने का काम है वो पूरा हो चुका है कैमरा पर सुनिल पांडे से मैं कहूंगा कि वो तस्वीर दिखाएं कि जो है गली के अंदर भी जो दिली पुलिस के जवान है वो यहां पर मुस्तैद है और गली के बाहर भी बड़ी संख्या में जो है जो पुलिस के जवान है वो यहां पर दिखाई दे रहे हैं और इस मंदिर से थोड़ी दूर पर ही जो है यह मस्जिद है और जिसके बाद जो है किसी तरीके के तनावपूर इस्तिती ना हो जिसको रोकने के लिए जो है वो जैसे इतनी स्थिती इतनी तनाव पूड़ होगे तेखिए बिवाद तो ऐसा कोई खास नहीं था कि इस तरह जो लोयर कम्मुनिटी है उसकी तरफ से तो कोई बिवाद नहीं है कोई आपती नहीं है असल में बिवाद यह है अनौतराइज होने पर यह मंदिर की जगे अनौतर करें और इस काम को किया अबढ दो